Hello and welcome to smart study platform, a way of success. आज की इस vedio में हम बात करेंगे इंटरनेशनल boundaries की और borders की, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के बारे में। तो इस vedio को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपने आज के मोटिवेशनल कोट्स की। तो हमारा आज का मोटिवेशनल कोट्स है, if you wanted to shine like a sun, firstly you have to burn like a sun. यदि कोई भी चीज़ शाइन कर रही है या चमक रही है तो उसने कहीं ना कहीं पहले बहुत ज़्यादा मेहनत की हुई है, इसीलिए वो आज शाइन कर रही है। तो कोई यदि आपको भी शाइन करना है तो सबसे पहले आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। तो मेहनत करते रहिए और I hope आप शाइन ज़रूर करेंगे। इसी मोटिवेशनल कोट्स के साथ शुरुआत करते हैं हम अपने आज के vedio का। फर्स्टली बात करते हैं इंटरनेशनल जो borders होती हैं वो होती क्या हैं। तो एक देश को दूसरे देश से जो डिवाइड करने वाली line होती है उसको हम बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा या international border. Border मतलब कि डिवाइड करना, और जो दो दो देशों को डिवाइड करती है वो होती है अंतर्राष्ट्रीय। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं। अब बात करते हैं किन किन देशों के बीच कौन कौन सी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेखा का नाम। तो Durand line, Durand line Pakistan और अफगानिस्तान के बीच में है। मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा भारत और चाइना के बीच में है। इंडिया और चाइना को डिवाइड करने वाली line को कहेंगे मैकमोहन line. नेक्स्ट है Radcliffe line. Radcliffe line Bharat और पाकिस्तान को डिवाइड करती है। कभी-कभी ये भी पूछ लेते हैं कि रेडक्लिफ line को किसने किया, तो उनके जो निर्माणकर्ता थे वो थे रेडक्लिफ। रेडक्लिफ उनका नेम था समथिंग ऐसा। नेक्स्ट है सेवनटीन्थ पैरेलल या सत्रहवीं समानांतर रेखा। सत्रहवीं समानांतर रेखा नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम को डिवाइड करती है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर्थ पैरेलल या चौबीसवीं समानांतर रेखा जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच में है, इसको रेडक्लिफ line भी कहते हैं। नेक्स्ट है थर्टी एट्थ पैरेलल या अड़तीसवीं समानांतर रेखा नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली line को कहेंगे थर्टी एट्थ पैरेलल। नेक्स्ट है उनचासवीं समानांतर रेखा। उनचासवीं समानांतर रेखा यह अमेरिका को कनाडा से अलग करती है। नेक्स्ट है हिंडनबर्ग line या हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी को पोलैंड से अलग करती है। नेक्स्ट है ऑडर-नाइस रेखा जर्मनी को पोलैंड से अलग करती है। नेक्स्ट है मैगिन, मैगिनॉट line या मैगिनाट रेखा, ये जर्मनी और फ्रांस को अलग करती है। नेक्स्ट है सीजफ्राइड line, ये जर्मनी और फ्रांस को अलग करती है। तो ये हुई हमारी आज की कुछ रेखाएं। तो इस vedio को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.